बच्चों, हमारे सामने एक मुम्बत्ती है, एक पैंसिल है, एक ड्राइंग शीट है, स्केल है, एक माचिस है. ये वस्तु हमें दिखाई दे रही हैं. क्यों? क्योंकि इस कमरे में प्रकाश है. हम अच्छी तरह से जानते हैं, जब प्रकाश किसी वस्तु से टकरा कर हमारी आखों में पहुशती है, तो इस वस्तु का प्रतिबेम हमारी आखों में बनता है, और वो वस्तु हमें दिखाई देती है. तो क्या इन वस्तु को मैं उठा कर किसी ऐसे कमरे में ले जाओं, जहाँ पूरी तरह से उजाला हो, तो ये वस्तु हमें दिखाई देंगे? ये इस में कमरे में अंधेरा कर दो और इस मुमबत्ती को जलाओं, इस पैंसिल को इस मुमबत्ती के सामने रखों, तो क्या होगा? इस वाइट परदे पर, इस वाइट शीट पर इस पैंसिल की छाया हमको दिखाई देगी. ऐसा क्यों होगा? क्योंकि पैंसिल जो है, वह इस मुमबत्ती के सामने रुकावट बन जाएगा और ये प्रकाश की किरणों को इस वाइट ट्राइंग शीट तक पहुशने नहीं देगा, जिसके कारण उस जगे पर अंधेरा हो जाएगा, जिसके कारण इस पैंसिल की छाय हमको इस वाइट रॉएंग शीट पर दिखाई देती है, तो हम एक प्रयोग द्वारा या सपष्ट करते हैं, या देखते हैं, समझते हैं कि किस प्रकार छाया बनती है, और जब पैंसिल को हम मुमबत्ती के पास ये दूर करते हैं, तो उसके आकार में क्या परिवर्तन होत है, इस प्रयोग के साहता से हम यहां जानेंगे कि प्रकास जो है सरल रेखा में गमन करती है, और इस प्रयोग की साहता से हम रेखा गणित को उप्योग करकर एक ऐसे सुत्र का नरधारन करेंगे, एक ऐसे सुत्र को बनाएंगे, जिससे कि हम किसी भी वस्तु के बनने वाले चाया का आकृती, प्रकृती और इस्थान का सटिक अनुमान असानी से लगा सकेंगे. तो चलिए प्रयोक करते हैं. इस प्रयोक को करने के लिए सबसे पहले हमने इस पैंसिल पर एक औल पिन लगा लिया है. कि जब भी हम इस पैंसिल की लंबाई नापें, तो हम इसकी लंबाई इस पिन और इस पैंसिल के शिर्षित तक नापेंगे. वैसे ही जब इसकी छाया इस ब्राइंग शीट पर बनेगी तो उस छाया की भी लंबाई हम उस पिन और उस छाया की अन्तिम छोर तक नापेंगे इसके लिए सबसे पहले हम इस पैंसल की लंबाई को इस पिन से नापते हैं अब हम इसकी छाया की लंबाई स्केल की साहता से नापेंगे। हमने इस टेबल पर एक स्केल बनाया है। जिसमें हमने इंचों से निर्धारण किया है। हम सबसे पहले मुमबत्ती को जीरो पे रख देते हैं। फिर इस कमरे में अंधिरा करेंगे। इस मुमबत्ती को जराएंगे और फिर हम इसकी दूरी को मुमबत्ती से परिवर्तित कर करके देखेंगे कि इसकी छाया क्या कार में क्या बदलावाता है। क्या परिवर्तन होता है। तो चलिए पहले हम इस कमरे में अंधिरा कर देते हैं। तो चलो, अब हमने कमरे में अंधेरा कर दिया और अब ये मुम्बत्ती जलाते हैं मुम्बत्ती जलाते ही इस पैंसिल की छाया इस पश्ट हमको इस वाइट शीट पर दिखाई दे रही है अब हम इस छाया के आकार को नापते हैं जिस प्रकार हमने पैंसिल के आकार को इस ओलपीन और शीर्ष तक का नापता वैसे हम छाया को भी इस ओलपीन की छाया और इसके शीर्ष तक नापते हैं इसकी छाया की लंबाई लगभग 5 इंच है अब हम इसको थोड़ा सा आगे की और बढ़ाते हैं अब ये पैंसिल 21 इंच पर रखा गया है, अब हम इसकी दूरी को मुम्बती से कम करते हुए इसे 19 इंच पर रखते हैं, अब देख सकते हैं कि इस चाया के आकार में परिवर्तन हो गया, ये चाया अब थोड़ी बड़ी नजर आने लगी, हम इसकेल की साहता से इसको नापते हैं, ये चाया की लंबाई लगभग 6 इंच हो गई है, अब हम इसे 17 पर रखते हैं, जब हमने पैंसिल को 17 पर रखा, मतलब मुम्बती से इसकी दूरी कम की, तो चाया के आकार और भी बढ़ गया, इसको हम नापके देख सकते हैं, अब चाया लगभग 7 इंच की हो गई है, इसी प्रकार यदि हम पैंसिल की दूरी को मुम्बती से बढ़ाएं, अब हम इसको 23 पर रखें, तब हम देख सकते हैं कि इसकी छाया छोटी हो गई है, हम इसे नाप भी सकते हैं, 21 इंच पर रखने पर 5 इंच थी, और हमने अब 23 इंच पर रखा है, तो इसकी आकरिती लग लगभग, इसकी लंबाई लगभग 4 इंच हो गई है, तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि पैंसिल को मुम्बती से दूर और पास करने पर इसकी छाया में भी परिवर्तन होता है, यदि हम पैंसिल को स्थिर रख दे, 15 पर रख दे, और हम इस वाइट शीट को आगे या पी हो तो इसकी छाया छोटी हो रही है, हम नाप के देखते हैं, अभी इसकी छाया है लगभग 6 इंच, और यदि हम इसे दूर रखें, यदि हम इसे 27 इंच पर रखें, तो इसकी छाया लंबी हो गई है, और यदि हम इसे मापें, तो इसकी लंबाई लगभग 8 इंच हो गई ह इसी तरह से यदि हम मुम्बत्ती को भी आगे या पीछे करें तब भी भी छाया क्याकार में परिवर्तन होगा इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हम चाहे मुम्बत्ती की स्थिती में परिवर्तन करें चाहे पैंसिल के स्थिती में परिवर्तन करें यह ड्रॉइंग शीट के स्थिती में परिवर्तन करें, इस छाया के आकार में परिवर्तन होता रहेगा। वस्तू का आकार और उससे श्रोत की दूरी का अनुपात छाया का आकार और उससे श्रोत की दूरी का अनुपात बिलकुल बराबर होता है.